Hello friends, welcome back to my channel sweet corn. आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी बहुत ही यमी यमी एक डिज़र्ट के रेसिपी जो है Oreo cake with white sauce. ये बच्चों से लेके बड़ों तक सबका पसंदीदा होगा क्योंकि इसमें है ढेर सारा चॉकलेट। जी हाँ, आपको ये रेसिपी पूरा देखना होगा तब जाके आपको पता चलेगा। तो चलिए रेसिपी को शुरू करते हैं। उससे पहले अगर आप मेरे चैनल का नया दोस्त हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं Oreo cake with white sauce के रेसिपी। मैं यहाँ 120 ग्राम ओरियो बिस्किट ले लिया। इसको मैं मिक्सर ग्राइंडर में डाल के एक पाउडर बना लूँगी। देखिए, अब मैं इसको कटोरी में डाल दूँगी। अब मैं इस पर डाल दूँगी दो चम्मच पाउडर शुगर। शक्कर को मैंने ऐसे मिक्सी में पीस के पाउडर बना लिया और डाल दूँगी एक छोटा चम्मच बेकिंग सोडा। फिर मैं इन सब चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्सअप कर लूँगी। इसमें इतना ज़्यादा इंग्रेडिएंट्स का ज़रूरत नहीं पड़ता है, बहुत कम इंग्रेडिएंट्स से ये बनता है और बहुत टेस्टी बनता है। आप एक बार घर पे ट्राई करोगे ना तब आपको पता चलेगा। अब मैं इस पर डाल दूँगी मिल्क। मिल्क डाल के मैं इसको मिक्सअप करूँगी। मैं यह एक कप मिल्क ले लिया, पर मुझे लगता है पूरा एक कप का ज़रूरत नहीं पड़ेगा। एक कप से थोड़ा कम दूध मैं इसे मिलाऊँगी और केक का जैसे बैटर होता है ना, ऐसे ही मैं एक बैटर बना लूँगी। ज़्यादा पतला भी नहीं और ज़्यादा थिक भी नहीं। देखिए इसका कंसिस्टेंसी, ऐसे ही मैं इसको मिक्सअप कर लूँगी। केक का बैटर बनके तैयार हो गया। अब मैं एक स्टील का टिफिन बॉक्स ले लिया और उस पर थोड़ा सा ऑयल ब्रश कर लूँगी। फिर मैं उस पर जो बैटर बना के रखे थे ये पूरा ही डाल दूँगी और फिर उसको मैं अच्छी तरह से टैप कर लूँगी। ये जो केक मैं बना रही हूँ ना, ये बहुत ही टेस्टी बनता है और इतना झंझट नहीं है। बहुत सिंपल तरीके से मैंने मैंने इसको बनाया और ये खाने में बहुत टेस्टी होते हैं। आप बनाओगे तब आपको पता चलेगा। देखिए, अच्छी तरह से टैप करना बहुत ज़रूरी है। अब मैं एक कढ़ाई में नमक डाल के उसके ऊपर स्टैंड रख के उसके पहले से गर्म करके रखे थे। अब मैं उस पर ये जो केक का जो बैटर है उसको डाल के मैं थर्टी मिनट्स टाइम तक इसको मीडियम फ्लेम में बनने के लिए छोड़ दूँगी। जब तक केक बनता रहे तब तक मैं उसके लिए वाइट सॉस बना लूँगी। उसके लिए क्या करूँगी, एक फ्राइंग पैन पे मैं डाल दूँगी एक चम्मच पाउडर शुगर और उस पर मैं डाल दूँगी एक चम्मच कस्टर्ड पाउडर। आप चाहो तो इसके जगह कॉर्नफ्लावर भी एक चम्मच डाल सकते हो। फिर मैं इस पर डाल दूँगी दो चम्मच पाउडर मिल्क। पाउडर मिल्क डालने से इसका टेस्ट बहुत बढ़िया आते हैं। अब मैं इन सब चीज़ों को पहले मिक्सअप कर लूँगी, फिर इस पर मैं डाल दूँगी एक कप मिल्क। मैं एक कप मिल्क पूरा ही डाल दूँगी, पर थोड़ा करके डाल के मैं ऐसे मिक्सअप कर लूँगी। अब मैं इसको ओवन पे चढ़ाऊँगी।
इसको ओवन पे चढ़ाने के बाद ना स्पैचुला को कंटिन्यू चलाना चाहिए, नहीं तो लम्स क्रिएट हो जाएगा और एकदम मीडियम टू लो फ्लेम में इस सॉस को बनाना चाहिए। और इसी टाइम पे मैं इस पर डाल दूँगी वाइट चॉकलेट। वाइट चॉकलेट को मैं थोड़ा सा क्रश करके डाल दिया। अब ये तो गर्म में इसको डालने से ये मेल्ट हो जाएगा। अब मैं इसको अच्छी तरह से मेल्ट कर लूँगी। देखिए इसका थिकनेस ये बन के तैयार हो गया। जब ये चॉकलेट अच्छी तरह से मेल्ट हो जाएगा तब मैं फ्लेम को बंद कर दूँगी। बन के तैयार हो गया मेरा वाइट सॉस। इधर देखिए केक बन के तैयार हो गया। अब मैं इसको ठंडा होने के लिए छोड़ दूंगी। जब केक अच्छी तरह से ठंडा हो जाए और ये जो सॉस मैंने बना के रखे थे ये अच्छी तरह से ठंडा हो जाए तब मैं इस केक के ऊपर ये सॉस डाल दूंगी। आप चाहो तो केक को दूसरा किसी बर्तन में ट्रांसफ़र करके इसको इसके ऊपर सॉस डाल सकते हो, पर मैं इसके ऊपर ही डाल रही हूँ। मैं पूरा सॉस एक बार नहीं डालूंगी, आधा सॉस पहले मैं डाल दूंगी। देखिए केक को सॉस से कवर करने के बाद इसके ऊपर मैं क्रश किया हुआ थोड़ा कुछ ओरियो बिस्किट डाल दूंगी। इससे जब आप खाओगे ना तब मुंह में आ जाएगा तो कुछ अलग ही टेस्ट आएगा। अब इसी प्रकार से एक बार बना के तो देखिए बहुत टेस्टी होते हैं, ट्रस्ट मी। अगर आपको रेसिपी अच्छा लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइए। अब मैं इसके ऊपर और एक बार सॉस का लेयर डाल दूँगी। ये देखते ही आपको पता चल रहा है ना बहुत यामी है। अब मैं इसको क्या करूँगी, फ्रिज पे रख दूँगी और फिर ठंडा ठंडा सर्व करूँगी। थोड़ा सा ठंडा ठंडा मीठा खाने में बहुत मज़ा आ जाता है, है ना। मुझे लगता है इस यूनिक टाइप का रेसिपी आपको पसंद आ ही जाएगा। देखिए फ्रिज से निकल के मैं नाइफ से इसको काट के सर्व करूँगी। ये कितना जम गया देखते ही आपको पता चल रहा है, बहुत ही यामी हो गया। तो आज के लिए इतना ही, नेक्स्ट दिन मुलाकात होंगे और नए एक रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।